देश के जाने माने और सबसे सब्मानित उद्योग पतिर रतन टाटा सहाब अब हमारे बीच नहीं रहे 1937 में जन में रतन टाटा 2014 में 86 साल की उम्र में कुंबई के ब्रीच केंडिया अस्पताल में अंतिम सास लिए रतन टाटा की मरत्यू पर सारा देश गमगीन है हर किसी की आँखों पर नम है रतन टाटा की ते ऐसी है की पक्च बिपक्च दोनों तरप से उनके निदन पर सोक समवेदनाओं का ताता लगा हुआ है सायदी देश में कोई दूसरा वेक्ती होगा जिसे इतना सम्मान मिला होगा जितना सम्मान रतन टाटा सहाब को मिला हलाकि मरत्यू जीवन का अंतिम सत्य है हर किसी को एक रोज इससे गुजरना है लेकिन रतन टाटा के ना रहने पर एक सवाल उठता है कि कौन बनेगा रतन वीर विक्ति की तौर पर भी जाने जाते हैं उद्योग पती रतन टाटा की पहचान एक समासेवी की रही है टाटा ग्रूब के इस समराज्य को दिन दुगनी राच चोगनी करने में रतन टाटा नमल टाटा का बहुत बड़ा हात रहा है लिडर्शिप में टाटा संस ने नई उचाईयों को छुआ है देश दुनिया में कारोबार तेजी से फैल आया टाटा ट्रस्ट के जरी देश के आग बढ़ाने गरीबों के जीवन इस्तर को बहतर बनाने के लिए रतन टाटा ने कई काम किये टाटा को लाइम लाइट की दुनिया से दूर रहने साधा जीवन उ उनके उत्रादिकारी का हो रहा है तो क्योंकि रतन टाटा की साधी तो हुई नहीं थी इंडिया चीन वार के चलते उनकी साधी रह गई थी उनका कोई संतान नहीं है उनका उत्रादिकारी को लेकर के चर्चाएं कई हैं करोणों के विशाल समराज को कौन समालेगा कौन टा टाटा गुरूप के उत्रादिकारी को लेकर के पहले सी यह उजना बन रही कि एन चंद्र शेकरन ने टाटा संस के चेर्मेंस पाद पर जो 17 साल से हैं इसके अलावा टाटा गुरूप की अलग अलग होल्डिंग कंपनियों में परिवार के दूसरे लोग भी हैं जो आगे आन नामों में सबसे आगे बताए जा रहे हैं टाटा गुरूप के वारिस माल्या नोविस्क और लि टाटा भी है नौएल टाटा के तीन बच्चे माल्या सम्भावित बारिस है उनका नाम सबसे आगे चल रहा है टाटा का नाम सबसे आगे 34 आकी देंग timing नीभा उनका निभा रही है और विदेश से पढ़ाई करने के बाद टाटा अपर्शनिटी फंड एंड टाटा डिश्टल के बड़े परदे पर हैं टाटा न्यू एप लाँच करने में उनका बड़ा रोल है अपने विजन और बहतर अनिनीती के चलते वह एक प्रमुक दावेदार ह 32 साल के टाटा फैमली विजनिस में काफी रूची रखते हैं तालुक कहरा है टोयटा की मांसी से साधी करने वाले नवल इस्टार बजार के मुख्या है यह कंपनी पर मरकेट चैन ट्रेंडिंग लिम्टेट के तहत आती है उनके लीडर सिप में टाटा वार्चन लीडर की जलक मिलती है और एक मुख्या बनने की संभावना उमने देखी जा सकती है हॉस्पिटलीटी सेक्टर को आगे बढ़ा रही है लीड टाटा 49 साल की थी टाटा तीनों भाईयों में सबसे बड़ी है टाटा गुरूप के हॉस्पिटली सेक्टर की लीड कहा जा सकता है स्पैन के ही आई बिजनिस स्कूल में पड़ी है और टाज होटल रिशाट और टाज पेले को स्पेंड करने में उनकी एहम भूमिका रही है इंडिया होटल कंपनी का ऑप्रेशन देख रही है टाटा गुरूप का कद्ध हॉस्पिटलीटी इंजस्ट्री में है और मजबूत कर रह हैं टाटा गुरूप के फॉर्चुन लीडर में से इनोवेशन इंट्रिग्रिटी और समाज से भी प्रभाव जैसे बड़ी जिम्मदारियां निभानी है टाटा सहाब ने साधी नहीं की उनके नेट वर्थ करोड रुपयों की है अब सवाल यह उठता है कि रतन टाटा के इसके जिम्मेदारियां किसको मिलने वाली हैं इन्हीं मेंसे कोई नाम होगा जो सायद उस जिम्मेदारी को समालेगा लेकिन रतन टाटा सहाब का जाना हम सब के लिए दुखत गमगीन करने वाला विशा है क्योंकि टाटा सहाब कोई इंडस्ट्री नहीं थे बिजनिसमेन को दान भी किया और सायद यही वजह है कि आज सारी दुनिया उनका समान कर रही है